नमस्का मित्रों लोग पर लोग चैनल में आपका बहुत वोश्वागत है। मित्रों इस महापुरुष के बारे में बताने से पहले थोड़ा कटक के बारे में भी आपको जनकारी देता चलू की कटक भारत के उडिसा प्रांत का एक नगर है। यहां कटक जीला के अंतर आता है, कटक उडिसा का एक प्राचिन नगर है, जो सिल्वर सिटी के नाम से भी जाना जाता है। केशरी वंस के समय यहां बने सैनिक सिविल, कटक के नाम पर इस सहर का नाम भी कटक रखा गया था। यहां के कीले, मंदिर और संग्रहाले परेटकों को अकरशित करते रहते हैं। कटक उसमें उडिसा के मध्य यूगीन राधानी था, जिसे पदमावती भी कहते थे। देश के स्वाधिन होने के उपरान सन 1949 में उडिसा की राधानी कटक से भुने स्वर में अस्थनांत्रीत कर दिया गया। यह नगर महा नदी और उसकी सहायक नदी काठ जोडी के मिलन अस्थर पर बना हुआ है। वैसे तो कटक में बहुत से खास परिटन अस्थल, धार्मिक अस्थल हैं जैसे बाराबाटी का कीला, परमहन सनात मंदी, धौले स्वर मंदी, नौडिज संग्रहाले, नेता जी के जन अस्थान संग्रहाले, आनंद भोन संग्रहाले, कदमर सूल इ, नदी किनारे दिवार, लाल बाग महल, सलीपूर बरान संग्रहाले, रेमेसा बिस्वध्याले इत्याद, लेकिन आज मैं एक ऐसे महापूरुस के बारे में बताऊंगा, जिनकी आयू इस समय 141 वर्स की हो चुकी है, जी हां मित्रों, इस समय उनकी आयू 141 वर्स की हो चुकी है, और वे हमेसा भग जाता रहा है, लेकिन उरीसा के कटक में ये महापूरुस हवा और पानी की सहायता से ऐसे ध्यान में समाधी लगाए रहते हैं कि उन्हें कोई खाने पीने की आवसकता ही नहीं पड़ती, ये महापूरुस ना गुफा में रहते हैं और नहीं जंगल पहाडों पर ही रहते है बलकि अपने घर में ही इस्वर में हमेशा ध्यान लगाकर समाधी लगाए बैठे रहते हैं, उनकी इस्वर में इस तरह ध्यान लगा रहता है कि उनके उपर बाहरी दुनिया का कोई प्रभाव नहीं पड़ता, न कोई बीमारी और नो ही कोई कष्ट, ऐसे ही महापूरुसो के कारण ही आजधर्ती पर धर्म के प्रति मिश्था, आफ्था और विश्वास बना हुआ है, सरीर में हट्टियों ने मांस का साथ छोड़ दिया है, फिर भी उनके ध्यान पर इसका कोई असर नहीं पड़ता है, सायर हम लोग कह सकते हैं कि ऐसे ही महापूरुसों, महात्मा के कारण आजधर्ती ठिकी हुई है, और धर्म का प्राण बचा हुआ है, नहीं तो लोगों में से इंसानिय तक मरती जा रही है, और ऐसे में इस औरस्था का कल्पना करना तो आज और कल्पनी जान पड़ता है, अतह इस महात्मा और महापूरुस से यह प्रेड़ाहरे मिलत सचे हिर्दे से भगवान में ध्यान लगाना चाहें, तो आप अपने घर में भी लगा सकते हैं, और अपना जीवन सार्थक कर सकते हैं, मित्रों वीडियो पसंद आया हो तो इसे सेर और लाई जिरूर करना, अगले वीडियो में एक नई जानकारी साथ पुना मिलता हूँ, तब तक के लिए नमस्कार